तो दोस्तों ईटवा चेक पोस्ट क्रॉस करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो ये है पहली चढ़ाई, और अब इस चढ़ाई में कितना टाइम लगता है मैं आपको बताऊंगा।
जय गिरनारी।
जय गिरनारी, जय गिरनारी, जय राम, जय राम। जय। दोस्तों ये जो ईटवा की फर्स्ट चढ़ाई थी ना, गुजराती में ईटवा की घोड़ी बोलते हैं, इसको चढ़ने में करीब 20 से 25 मिनट लग गए। एकदम ऐसा है सीधा।
तो यहाँ काल भैरव मंदिर के पास पहली चढ़ाई कंप्लीट हो जाती है। जय गिरनारी भाई, जय गिरनारी। मढ़ी तरफ जय गिरनारी भाई, जय गिरनारी, जय गिरनारी। तो दोस्तों पहली चढ़ाई कंप्लीट करने के बाद का जो रास्ता है ना बहुत ही अच्छा है। और कुछ दूर चलने के बाद अब आप यहाँ पर देख सकते हो, अब आपको ऐसा नीचे की तरफ जाना पड़ेगा। तो दोस्तों आप देख सकते हो कि जो यहाँ से उतरना होता है ना तो बहुत ही संभल के उतरना पड़ता है, वरना पैर भी फिसल सकता है। तो दोस्तों जैसे ही आप चढ़ाई उतरोगे ना तो आपको यहाँ पर बहुत सारे खाने पीने का साधन मिल जाएगा। आप देख सकते हो भुट्टा है और नारियल पानी है।
क्या है? 50 की दो। और ये हलवा क्या होता है? किस चीज़ का बनता है? किस चीज़ का बनता है?
લીલા નારિયેલ નો।
अच्छा, जरा खोल के बताओ तो। अच्छा, ये जो हलवा है ना, इधर गुजराती में लिखा हलवा, ये जो हरा नारियल है उसका बनता है। जरा एक बार खोल के बता दो। एक दे देना ये वाला भुट्टा, मस्त नींबू और नमक लगा देना। अच्छा, ये है हलवा कच्चा नारियल का। Okay okay okay, thank you. 100 रुपये का पैकेट ना, कितना होता है इसमें?
250 ग्राम।
अच्छा, 250 ग्राम। तो दोस्तों मकई में मस्त नींबू और नमक वमक लगा दिया है, बहुत ही स्वादिष्ट है। तो जहाँ जहाँ पानी है वहाँ वहाँ से इस प्रकार से शॉर्टकट से जा सकते हैं, हर जगह शॉर्टकट मिलेगा।
અમે ભૂલ કરી એટલે લેવા ગઈ. હા।
तो दोस्तों जगह जगह आपको इस प्रकार से रास्ता में बहता हुआ पानी देखने को मिल जाएगा। तो अगर आपको स्नान करना है तो आप कर सकते हो, और कुछ लोग स्नान कर भी रहे हैं।
तो फाइनली दोस्तों पूरे 4 घंटे में अभी केवल यहाँ तक ही पहुँच पाए हैं और अभी यहाँ से तो जीना बाबा की मढ़ी है और 2 से 2.5 किलोमीटर और आगे है। तो यहाँ पर एक हेडपम्प लगा है, आप पानी भर सकते हो, पी सकते हो। इसके बाद से यहाँ पर टंकी भी रखी हुई है, तो आप इसका भी पी सकते हो। तो यहाँ से आप देख सकते हो जीना बाबा की मढ़ी है और 2.5 किलोमीटर दूर है। और बाकी कौन कौन से स्थान कितने किलोमीटर पड़ेंगे यहाँ पर पूरी डिटेल्स लिखी हुई है। तो फाइनली दोस्तों पूरे 5 घंटे में जीना बाबा की मढ़ी पहुँचे और इसके बाद से दर्शन किए। वो जो वहाँ पर चिलम रखी है ना उसके।